Exercise 1.3 से question no.1 करेंगे। Find each of the following products. ये आपको जो दे रखे हैं ए से लेके जे पार्ट तक, इनमें आपको प्रोडक्ट निकालना है। प्रोडक्ट यानी कि इनका मल्टीप्लिकेशन करना है, बीच में साइन भी लगा हुआ है मल्टीप्लाई का। चलिए शुरू करते हैं। तो प्रोडक्ट करने से पहले इंटीजर्स के अंदर जो मल्टीप्लिकेशन के रूल होते हैं ना, वो मैं एक बार आपको फिर से रिवाइज करवा देता हूं। देखिए मल्टीप्लाई के अंदर अगर आपके दो नंबर हैं और दोनों के अंदर माइनस इंटू माइनस हो रहा है तो वो प्लस बन जाएगा। अगर दोनों के नंबर प्लस हैं तो भी प्लस बन जाएगा, यानी कि अगर साइन सेम है ना तो प्लस बनेगा। लेकिन अगर एक माइनस का है और एक है प्लस का तो फिर वो माइनस बन जाएगा। सिंपल सी बात है, minus minus plus, plus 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 और माइनस इंटू प्लस, तो ये माइनस होगा। अगर साइन डिफरेंट है तो माइनस बन जाएगा। एक तो बात आपको ये याद रखनी है। दूसरा क्वेश्चन को बड़ी सिंपल करने के लिए मल्टीप्लाई के अंदर क्या है कि जितने भी आपके नंबर्स हैं मल्टीप्लाई में, उन सब का पहले आप सिंपली प्रोडक्ट कर ले, सिर्फ नंबर्स का प्रोडक्ट कर ले, और बाद में ये देख लें कि माइनस के कितने हैं। अगर माइनस के आपके एक है तो आंसर माइनस आएगा, अगर माइनस के दो हैं तो आंसर प्लस आएगा। क्यों? क्योंकि माइनस और माइनस का पेयर बन गया। लेकिन अगर माइनस आपके थ्री है तो फिर से माइनस हो जाएगा, और अगर माइनस के आपके फोर हैं, माइनस के फोर हैं तो फिर से प्लस हो जाएगा, क्योंकि दो माइनस का फिर से पेयर बन गया। तो ये बड़ी सिंपल सी बात है, जब यहाँ पे क्वेश्चंस होंगे तो मैं आपको समझाता हुआ चलूंगा। चलिए ए पार्ट देखिए, three into minus one, simple पहले नंबर का मल्टीप्लाई करते हैं, थ्री वन जार थ्री, बड़ा सिंपल सा था। अब यहाँ पे एक ही माइनस है ना, और यहाँ पे ये प्लस है, तो प्लस माइनस तो माइनस ही होगा, ये इसका आंसर हो गया। बी पार्ट देखिए, 225 को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 225 आ गया। पहले आप नंबर का प्रोडक्ट करें, साइन पे आप बाद में ध्यान दें। तो नंबर नंबर आ गया है 225। अब ये माइनस है और ये प्लस है, तो प्लस माइनस तो माइनस होता है, तो ये माइनस का निशान आएगा। सी पार्ट देखिए, 21 को 30 से मल्टीप्लाई करना है, तो 21 को 30 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 0 तो पक्का पक्का आएगा ही, क्योंकि यहाँ पे पीछे ये 0 है। ये इसका आसान तरीका बता रहा हूं मैं आपको मल्टीप्लिकेशन का। जब भी आपके नंबर जीरोज में हो ना, तो सबसे पहले पीछे 0 गिन लें, तो 0 तो एक ही है। अब यहाँ 21 और 3 बच गया, तो 21 को 3 से मल्टीप्लाई कर ले, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, तो यहाँ पे 630 आएगा।
ये तो इसका नंबर है। अब साइन यहाँ माइनस है और माइनस है तो माइनस माइनस प्लस हो जाता है, प्लस लगाने की कभी जरूरत होती नहीं है। डी पार्ट देखिए, 316 मल्टीप्लाई 1, मैं साइन नहीं बोल रहा हूं अभी, इसमें कंफ्यूजन मत होना आप, सिर्फ नंबर पे पहले फोकस रखा करें आप। 316 इंटू वन तो 316 ही आएगा। अब दो माइनस है ना, माइनस माइनस बन गया प्लस, प्लस लगाने की जरूरत होती नहीं है। ई पार्ट देखिए, ई के अंदर 15 इंटू जीरो इंटू एटीन, साइन में बोल ही नहीं रहा हूं, सिर्फ ये देख लीजिए कि यहां पे जीरो लिखा हुआ है। अब जीरो को आप किसी से भी मल्टीप्लाई कर दीजिए, दुनिया के किसी भी नंबर से आप जीरो को मल्टीप्लाई कर दीजिए, वो सबको जीरो ही बना देता है। इतना सा सिंपल है, इसका आंसर आपको दिमाग लगाना ही नहीं है, सीधा का सीधा जीरो आंसर आ जाएगा। अगले पार्ट को देखिए, यहां पे है minus twelve minus eleven into ten. तो पहले सिर्फ नंबर पे फोकस करें, मुझे मल्टीप्लाई करना है ट्वेल्व को इलेवन से। तो ट्वेल्व को इलेवन से जब मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो वन टू ज़ार टू, वन वन ज़ार वन, और यहाँ फिर से ये ट्वेल्व आ जाएगा, ये टू आ गया और ये थ्री आ गया, ये वन आ गया, तो वन हंड्रेड थर्टी टू आ जाएगा इन दो का प्रोडक्ट। और इन दोनों में साइन देखूं तो माइनस और माइनस, तो माइनस माइनस तो प्लस हो गया, तो प्लस का वन थर्टी टू आ गया, और इसके आगे लिखा हुआ है इंटू में टेन। अब इसको मैं टेन से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये वन थ्री टू और ये जीरो लग जाएगा, और ये भी प्लस है, ये भी प्लस है, तो आंसर प्लस का आएगा। चलिए जी पार्ट देखिए, जी के अंदर इसे मैं दो तरीके से बताऊंगा आपको सवाल को करना। पहले तो पेयर लेके, जैसे नाइन और थ्री को मल्टीप्लाई कर दूं मैं, तो नाइन थ्री जार हो गया ट्वेंटी सेवन, और ये प्लस का है ये माइनस का है, तो प्लस माइनस माइनस का ट्वेंटी सेवन, और इसको ले लेता हूं मैं यहां अलग से। अभी मुझे ट्वेंटी सेवन को सिक्स से मल्टीप्लाई करना है, तो ट्वेंटी सेवन को मैं सिक्स से मल्टीप्लाई करूंगा तो सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू, ये फोर आ गया, ये सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, और ट्वेल्व में फोर जोड़ दिया तो ये हो गया सिक्सटीन, वन हंड्रेड सिक्सटी टू आ गया। अब ये माइनस है और ये माइनस है, तो माइनस माइनस दो माइनस मिलके प्लस हो जाता है, तो ये प्लस का 162 आ गया है। इसका दूसरा तरीका है, मैं कह रहा था कि क्या है कि सिंपल आप लंबा मल्टीप्लाई कर लें, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन हो गया और ट्वेंटी सेवन का मल्टीप्लाई जब सिक्स से किया तो 162 आ गया, तो इसके सामने इज इक्वल टू करके आप ये भी लिख सकते हैं 162, ये सारा ना करके, और दो माइनस है ना तो यानी कि पेयर बन गया माइनस का, माइनस का पेयर बन गया तो आंसर प्लस का आ गया। लेकिन अगर आप ऐसे करेंगे स्टेप वाइज तो ठीक रहेगा। चलिए इसे करते हैं, minus eighteen into minus five, इन दो को मैं पहले प्रोडक्ट करूंगा, नंबर पे फोकस करूं तो 18 और 5, 18 फाइव जार हो गया है 90, और माइनस और माइनस मिलके बन गया प्लस, आगे माइनस फोर से इसको मल्टीप्लाई करना है, 90 को फोर से मल्टीप्लाई करूँगा तो ज़ीरो तो पक्का पक्का आएगा ही। अब बचा नाइन और फोर, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, तो पूरा थ्री हंड्रेड सिक्सटी आ गया। अब ये माइनस है और ये प्लस है, तो प्लस और माइनस माइनस होता है, तो ये आंसर माइनस में आएगा। नेक्स्ट देखिए, यहाँ पे पहले स्टेप वाइज करके दिखाता हूँ कि माइनस वन को माइनस टू से मल्टीप्लाई करना है, तो वन टू जार हो गया टू, और माइनस और माइनस मिलके प्लस हो गया। आगे बढ़ते हैं, आगे मैं एज इट इज कॉपी कर लेता हूँ। अभी मैं इन दो का पेयर बना लेता हूँ, तो टू थ्री जार हो गया है सिक्स, और यहाँ एक माइनस है और एक प्लस है, तो माइनस का सिक्स हो गया, मल्टीप्लाई ये फोर। अब सिक्स फोर जार हो गया है ट्वेंटी फोर, और ये माइनस और ये प्लस, तो प्लस और माइनस तो माइनस हो गया। तो इस तरह से आप ये क्वेश्चन करेंगे। लेकिन अगर इसका मैं डायरेक्ट आंसर बता दूँ आपको, तो आप उंगलियों पे भी इसका प्रोडक्ट निकाल सकते हैं। वन टू जार टू, टू थ्री जार टू थ्री जार सिक्स, सिक्स फोर जार ट्वेंटी फोर, लिख दिया ट्वेंटी फोर। अब माइनस गिन लीजिए, एक दो तीन, और मैंने बताया कि जब माइनस का पेयर नहीं बनते हैं पूरे पूरे तो आंसर माइनस में आता है। पेयर से मेरा मतलब है दो माइनस के हो, चार माइनस के हो, छह माइनस के हो, आठ माइनस के हो, तो आपका आंसर पॉजिटिव आता है। ये इवन हो गए हैं अगर इवन नंबर्स हो आपके माइनस में। लेकिन अगर ऑड हो, जैसे कहीं पे तीन माइनस हो, तो फिर आंसर माइनस ही आएगा। चलिए जे पार्ट देखते हैं। जे में भी ऐसे ही है, दोनों तरीके से कर सकते हैं आप क्वेश्चन को, ऐसे फैला के कर सकते हैं या डायरेक्ट आंसर भी कर सकते हैं। मैं पहले इसको खोल खोल के करूंगा, तो पहले मैं माइनस थ्री और माइनस सिक्स का प्रोडक्ट करूंगा, तो थ्री सिक्स आर हो गया है एटीन, और माइनस और माइनस मिलके बन गया प्लस। आगे मैं इसे कॉपी कर देता हूं। अब मैं एटीन और माइनस टू को ले लूंगा, एटीन टू जार हो गया है थर्टी सिक्स, और माइनस और प्लस माइनस हो गया, इनटू में माइनस वन हो गया। अब थर्टी सिक्स और वन जार थर्टी सिक्स हो गया, और माइनस और माइनस होके प्लस हो गया, तो प्लस का थर्टी सिक्स आ गया। अब डायरेक्ट इसका आंसर आपको बता दूं तो डायरेक्ट हम इसे ऐसे भी कर सकते हैं कि three six are eighteen, eighteen two jar thirty six, thirty six one jar thirty six. ये तो लिख दिया मैंने नंबर नंबर। साइन देखूं तो एक दो तीन चार, यहां चार माइनस के है ना, यानी कि जो माइनस है उनकी जो गिनती है वो इवन है, तो आंसर प्लस हो जाएगा क्योंकि चार पेयर बन जाता है ना। तो इस तरह से आप इनको करेंगे, इतना सिंपल होता है इनका प्रोडक्ट करना। क्वेश्चन खत्म, तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।